क्यों ले रहे हैं? मोदी साहब श्रेय नहीं ले रहे हैं, श्रेय ले रहे हैं देश के वैज्ञानिक। ओए, ओए उग्रवादी, श्रेय ले रहे हैं। सर, ए उग्रवादी, बोलने नहीं दूंगा कभी खड़ा होगा तो, ये बता रहा हूं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं एनबीटी ऑनलाइन और मैं हूं सिद्धार्थ प्रकाश। Lok Sabha में बीजेपी सांसद ramesh bidhuri ने बहुजन समाज पार्टी के यूपी की अमरोहा लोकसभा सीट से सांसद कुंवर Danish Ali के लिए विवादित टिप्पणी कर दी। बिधूड़ी के बयान पर सदन के अंदर और बाहर बवाल मच गया। कांग्रेस सहित इंडिया गठबंधन में शामिल कई दलों ने ramesh bidhuri के बयान को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है। इस बीच राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख lalu prasad yadav ने भी PM Modi और बीजेपी पर हमला बोला है। lalu prasad yadav ने आरोप लगाते हुए कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी के इशारे पर ही बीजेपी सांसद ने पार्लियामेंट के अंदर असंसदीय भाषा का प्रयोग किया। lalu yadav ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ट्वीट करते हुए PM Modi और बीजेपी पर निशाना साधा। lalu yadav ने कहा कि प्रधानमंत्री ने देश की समृद्ध संसदीय परंपराओं के विरुद्ध ऐसी विकृत सामाजिक राजनीतिक संस्कृति को जन्म दिया है जिसमें इनकी एक सांसद राष्ट्रपिता गांधी जी के हत्यारे आतंकवादी का महिमा मंडन करती है। पीएम के इशारे पर एक बीजेपी सांसद पार्लियामेंट के अंदर विपक्ष के एक सांसद के लिए जिस अमर्यादित, असंसदीय और तुच्छ भाषा का प्रयोग कर रहा है वो घोर आपत्तिजनक, निंदनीय एवं लोकतंत्र और समाज के लिए चिंताजनक है। ये इनका अमृतकाल नहीं बल्कि विषकाल है। मामला गुरुवार का है। दरअसल Lok Sabha में 21 सितंबर को चंद्रयान पर चर्चा हो रही थी। इसी दौरान दिल्ली से बीजेपी सांसद ramesh bidhuri ने बीएसपी सांसद कुंवर Danish Ali को गालियां दी। हालांकि सदन की कार्रवाई से बिधूड़ी के अपशब्दों को हटा लिया गया है, लेकिन बिधूड़ी के इस दुर्व्यवहार का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने बिधूड़ी को चेतावनी दी है कि सदन में ऐसा व्यवहार दोबारा होने पर कड़ी कार्रवाई होगी। बीजेपी ने भी ramesh bidhuri को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। आपत्तिजनक टिप्पणी के तुरंत बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भी सदन में खेद जताया था। कांग्रेस समेत कई विपक्षी दल बिधूड़ी के सदन से निलंबन की मांग कर रहे हैं।